नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एयरलाइन से आ रही ज़रूरी खबरों में। तो पहली बड़ी खबर की जानकारी यहाँ पर फ़्लाइट के टिकट प्राइस को लेकर जान लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि दिवाली के समय में फ़्लाइट्स की ज़्यादा डिमांड होने के बाद भी फ़्लाइट के टिकट के दामों में कमी देखने को मिल रही है। आपको बताना चाहेंगे कि ग्लोबल टेंशन के कारण तेल के दामों में कमी आ चुकी है, जिस कारण से फ़्लाइट के किराए 20 से 30 परसेंट तक कम हो चुके हैं। यदि आप भी दिवाली के समय में अपने घर जाना चाहते हैं तो टिकट बुक करके ट्रैवल कर सकते हैं, क्योंकि पिछले साल के मुकाबले इस साल फ़्लाइट के टिकट के दाम में 20 से लेकर के 30 परसेंट तक कमी हो चुकी है। दोस्तों, अगली खबर यहाँ पर एमपी में आने वाले छठे एयरपोर्ट को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि 21 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा मध्य प्रदेश में रीवा एयरपोर्ट का उद्घाटन किया जाएगा। दोस्तों, इस एयरपोर्ट को डीजीसीए से भी अप्रूवल मिल चुका है और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस एयरपोर्ट का उद्घाटन होगा और उम्मीद है कि बहुत ही जल्दी इस एयरपोर्ट से उड़ानें भी चालू हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं और एक और अपडेट यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस से जान लेते हैं। तो इंडिगो एयरलाइंस के द्वारा चेन्नई से पोर्ट ब्लेयर के लिए नई उड़ानों को चालू किया जा रहा है। 28 अक्टूबर से इंडिगो एयरलाइंस सप्ताह में तीन उड़ानों को पोर्ट ब्लेयर के लिए ऑपरेट करेगी। दोस्तों, अगली अपडेट यहाँ पर Delhi Airport से सामने आ रही है। Delhi Airport की तरफ से लगातार यात्रियों से ये रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि वो डीजी यात्रा का इस्तेमाल करें ताकि उनका ट्रैवल एक्सपीरियंस अच्छा हो सके और वो लंबी लाइनों से बच सके। यदि आप भी Delhi Airport से ट्रैवल करने वाले हैं तो आप डीजी यात्रा ऐप में खुद को रजिस्टर कर सकते हैं और उसके बाद आप अपना ट्रैवल कर सकते हैं, जो कि बायोमेट्रिक फेस स्कैनिंग के माध्यम से आपको लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं होगी। अगली अपडेट यहाँ पर airindia से जान लेते हैं। airindia को लेकर लगातार कंप्लेंट आते ही रहते हैं। इसी से जुड़ा हुआ एक और मामला सामने आया है, जहां पर एक पैसेंजर जो कि दिल्ली से भोपाल के लिए ट्रैवल कर रही थी, उस पैसेंजर्स के द्वारा ये कंप्लेंट डाला गया है कि उसके चेक इन बैग से डायमंड नेकलेस गायब हो चुका है। इस कंप्लेंट के ऊपर airindia ने रिस्पॉन्स किया है कि वो वैल्यूएबल आइटम्स को अपने हैंडबैग में ही रखना चाहिए था, ऐसे सामान को आपको चेकिंग बैग में नहीं डालना चाहिए। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि Passengers कंप्लेंट इस समय सबसे ज़्यादा airindia की फ़्लाइट से ट्रैवल करने वाले Passengers की तरफ से ही किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये थी इस वक्त की एयरलाइन से जुड़ी हुई लेटेस्ट खबरें, जिसकी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली है।